नमस्कार, मैं पूजा, आम देखे हैं NPU News चलो चलते हैं आज की फटाफट खबरों की ओर किसानों को आप इतनी सस्ती मिलेगी खात 51,875 करोग रुप्य की सबसेटी को मिली मंजूरी गुजरात में 4,60,000 वोटर पहली बार वोट डालेंगे चुनाव आयोग गुजरात चुनाव में इस बार 4,90,000 वोटर डालेंगे मुख्य चुनाव आयोग चुनाव आयोग की प्रेस कॉन्फरेंस हो सकती है गुजरात चुनाव का एलाई राजस्तान में आईकर विभाग की छापे मारी बिका नेरी और नोखा में 40 चगहों प्रेव 500 रुप्य में एल्पीजी सिलेंडर 300 यूनिट बिजली फिरी खटके ने बताया कॉंग्रेस के संकल जारकंड सियम हेमंत सोरेन आज इडिक मामले में सामने पेस नहीं हुए दिल्ली में प्रदूशन के खिलाप दो कर्मिचारियों की धुलसकर माथ केंद्री सामाजिक न्याय और अधिकारिक्ता मंत्री राजी मंत्री सूस्री प्रतिमा भॉमिंग दून में पॉर्णिंग जीला अस्पिताल परिसर में सैनिटेशन विवस्था को बहतर करने के लिए तिये निर्देश देहरादोन नियामक आयोग संसोधन की जानकारी जनता से साजा करने के लिए एक प्रेस कॉंफरेंस बुलाई भगवान पूर्ण बवीता ने प्रात्मिक विध्याले के प्रधना चार्ज पर लापरवाही का आरोप लगाया देहरादोन आर एसेस को लेकर कॉंग्रेस के बयान के बाद जुबानी जंग तेज सितार गंज उपजीला अधिकारी सितार गंज ने SMI कार्याले का किया निरिक्षन जस्पूर पॉक्सो अधिमियम के तहत मुकदमा दच आरोफी की रपता सितार गंज में उपजीला अधिकारी ने ली बैठक सल्ट विधायक महे जिना ने सल्ट विकास खंड़ साभार में ब्लॉक्स में समिक्षा बैठक की गुजरात के मोर्वी पूल हाथसे के बाद जागा प्रहसासन चंपावच चीले के जरजर जूला पूल की तलास में जूटा 21 देवभूमी पत्रकार यूनियन खटीमा इकाई का किया गया गठान वो वेखुंड नगरी बदरीनार धाम में सोहावने मौसम के बीच प्रधान मंतरी मोधी की महत्तु कांशी ड्रीम प्रोजेक्ट